तो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 5 जून के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। देखिए हमारा पहला प्रश्न क्या है, अभी हाल ही में किसने ऑपरेशन महिला सुरक्षा को शुरू किया? तो आंसर होगा रेलवे सुरक्षा बल ने, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स। तो ऑपरेशन महिला सुरक्षा इसको अभी रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने शुरू किया, ये तो इसका उत्तर हो गया। शुरू करने का उद्देश्य क्या है? जैसा कि नाम से पता चल रहा है, महिलाओं की सुरक्षित यात्रा को बढ़ावा देना इसका मुख्य उद्देश्य है। और अभी इसके तहत आरपीएफ ने 7000 ऐसे व्यक्तियों को गिरफ्तार किया है जो अनाधिकृत तरीके से महिलाओं के आरक्षित डब्बों में यात्रा कर रहे थे। आपको याद होगा इसी तरह से दक्षिणी पूर्वी रेलवे ने कोलकाता में महिलाओं को सुरक्षित उनके डेस्टिनेशन तक पहुंचाने के लिए ऑपरेशन माई सहेली शुरू किया था। तो उसी तरह का ये एक ऑपरेशन है जिसको रेलवे सुरक्षा बल इसने शुरू किया है। अच्छा, यहाँ पे कुछ और ऑपरेशंस मैं आपको बताऊंगा जो अभी Current Affairs में रहे थे, जिसको शुरू किया था रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने, जैसे कि ऑपरेशन उपलब्ध, ये टिकट बुकिंग की कालाबाजारी को रोकने के लिए यानी कि अवैध टिकटिंग के खिलाफ ये ऑपरेशन शुरू किया था, ऑपरेशन उपलब्ध। ऑपरेशन आहट, मानव तस्करी पर अंकुश लगाने के लिए इस ऑपरेशन को शुरू किया था। मिशन अमानत, रेल यात्रियों के खोए हुए सामानों को ट्रैक करने के लिए भारतीय रेलवे ने ये मिशन शुरू किया था, ऑपरेशन अमानत। ऑपरेशन थ्रस्ट, रेलवे परिसर में अनाधिकृत यानी कि अनऑथराइज्ड पानी की बोतलों की बिक्री को रोकने के लिए इसे शुरू किया था। ऑपरेशन देवी शक्ति, ये आरपीएफ ने शुरू नहीं किया था एक्चुअली, ये जो ऑपरेशन देवी शक्ति है ये भारत सरकार ने शुरू किया था अफगानिस्तान में फंसे हुए भारतीयों को वापस भारत लाने के लिए, और इसी तरह से यूक्रेन में फंसे हुए भारतीय छात्रों को वापस लाने के लिए ऑपरेशन गंगा चलाया गया था। अगर मैं आपसे पूछूं ऑपरेशन परिवर्तन, तो भांग की खेती को खत्म करने के लिए इसे चलाया गया था। किसने चलाया था ये? ये आंध्र प्रदेश की सरकार ने चलाया था। अच्छा, एक और था ऑपरेशन सतर्क, इसको तो आरपीएफ ने चलाया था, अवैध तंबाकू उत्पादों के परिवहन को रोकने के लिए था ऑपरेशन सतर्क। बाकी हमारे रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव हैं। पहले रेलवे मंत्री थे हमारे जॉन मथाई, वर्तमान में रेलवे बोर्ड के नए चेयरमैन और सीईओ बने विनय कुमार त्रिपाठी। और अगर मैं आपसे पूछूं विनय कुमार सक्सेना, तो अभी ये दिल्ली के नए उपराज्यपाल बन गए हैं विनय कुमार सक्सेना। और एक कवच आप नाम याद रखना, भारतीय रेलवे ने स्वचालित ट्रेन सुरक्षा प्रणाली का भी परीक्षण किया, उसका नाम रखा था कवच। मतलब अगर एक ही पटरी पे आमने सामने अपोजिट डायरेक्शन में दो ट्रेनें आ जाएगी तो उनको टकराने से रोकने के लिए था ये सिस्टम। उसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए कि भारतीय रेलवे ने अभी भारत का पहला स्वदेशी हाइपर लूप डेवलप करने के लिए किस आईआईटी के साथ समझौता किया, तो आंसर होगा आईआईटी मद्रास के साथ। और अपना जैव विविधता रजिस्टर पाने वाला पहला मेट्रो स्टेशन कौन सा बना, तो आंसर होगा कोलकाता स्टेशन। तो ये सब बातें याद रखना आप, पढ़ते आगे।
चलिए बताइए, अभी हाल ही में किस राज्य ने संयुक्त राष्ट्र विश्व शिखर सम्मेलन में सर्वश्रेष्ठ परियोजना पुरस्कार जीता? तो आंसर होगा मेघालय। तो मेघालय सरकार की एक परियोजना है मेघालय एंटरप्राइज आर्किटेक्चर, जो कि जमीनी स्तर पर शासन एवं सेवा वितरण में सुधार से संबंधित है ये। और इस परियोजना के लिए अभी मेघालय सरकार ने स्विट्जरलैंड के जिनेवा में एक प्रतिष्ठित अवार्ड जिसे कहेंगे डब्ल्यू एस I S पुरस्कार जीता है। डब्ल्यू एस I S मतलब World Summit on the Information Society. और इस साल विजेता पुरस्कार जीतने वाली भारत की ये एकमात्र परियोजना है। किस राज्य की है? मेघालय की। अब बात मेघालय की है तो ये रहा मैप में मेघालय। देखो मेघालय की कैपिटल शिलोंग है और शिलोंग में आपको किसका हेडक्वार्टर मिलेगा? असम राइफल्स का। इसे पूर्वोत्तर भारत का प्रहरी भी कहा जाता है। चलो आप तो ये उत्तर दो, असम राइफल्स के प्रमुख कौन है? कल ही मैंने आप लोगों को बताया। और भारत की सोवी स्मार्ट सिटी ये भी है शिलोंग। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं कॉनराड संगमा। अच्छा, कॉनराड संगमा से भी एक प्रश्न बनता है। पहले तो इनकी पार्टी का नाम बताओ, नेशनल पीपुल्स पार्टी। तो ये भारत की सबसे नई पॉलिटिकल पार्टी है, आठवां राष्ट्रीय राजनीतिक दल है ये। और इसकी स्थापना की थी पी एस संगमा ने, जो कि कॉनराड संगमा के पिता थे। यहाँ के गवर्नर है सत्यपाल मलिक। आपको याद होगा अभी इसी साल संत नामदेव राष्ट्र पुरस्कार इनको मिला था। और भारत की सबसे बड़ी सुअर पालन परियोजना को मेघालय में शुरू किया गया। उसके अलावा पूर्वोत्तर भारत का पहला जिंजर प्रोसेसिंग प्लांट, अदरक प्रसंस्करण प्लांट ये मेघालय में स्थापित किया गया। देखो यहीं पे आपको बाल पक्रम नेशनल पार्क मिलेगा, नोक्रेक नेशनल पार्क आपको यहाँ पे मिलेगा। और आपने पढ़ा होगा भारत का एकमात्र मिश्रित धरोहर स्थल ये कौन सा है? कंचनजंगा नेशनल पार्क। और लिविंग रूट ब्रिज ये न्यूज़ में था, ये भी आपको मेघालय में मिलेगा। अभी इसे टेंटेटिव लिस्ट में शामिल किया गया था, याद रखना ये सब पढ़ते आगे। अच्छा चलिए बताइए, हाल ही में देश का पहला वायुसेना विरासत केंद्र कहाँ पे बनेगा? तो आंसर होगा चंडीगढ़ में। तो देश का पहला वायुसेना विरासत केंद्र ये चंडीगढ़ में बनेगा, ये तो प्रश्न का उत्तर हो गया। और अभी इसके लिए चंडीगढ़ प्रशासन और इंडियन एयरफोर्स के बीच में समझौता भी हुआ है। तो इस केंद्र में क्या होगा? एयरक्राफ्ट, एरो इंजन और एयरफोर्स से संबंधित सभी जानकारियां यहाँ पे उपलब्ध रहेंगी। इस विरासत केंद्र का उद्देश्य क्या है? मुख्य उद्देश्य है युवाओं को भारतीय वायुसेना में शामिल होने के लिए प्रेरित करना, उन्हें देश की सैन्य क्षमताओं का पता चले कि कैसे वे देश की एकता और अखंडता को लीड करती हैं। तो इस विरासत केंद्र में भारत और दूसरे देशों के बीच में हुए युद्ध की भूमिका और सिविल वॉर ऑपरेशन में भारतीय वायुसेना के शौर्य का यहाँ पे जिक्र किया जाएगा। अच्छा मुझे बताओ हमारे एयर चीफ मार्शल कौन है? विवेक राम चौधरी हैं। एयरफोर्स डे होता है 8 अक्टूबर को। अगर पूछूं नेवल चीफ कौन है तो आर हरि कुमार है।
और नौसेना दिवस 4 दिसंबर को होता है। अभी नए आर्मी चीफ बने हमारे मनोज पांडे, ट्वेंटी नाइन्थ नंबर के हैं ये। और वैसे एयरफोर्स डे होता है हमारा 15 जनवरी को। अच्छा, विरासत की बात है ना, देखो यहाँ पे तो विरासत दिवस भी होता है एक, वर्ल्ड हेरिटेज डे, वो 18 अप्रैल को मनाया था हमने। और उसके जस्ट एक महीने बाद यानी कि 18 मई को ही म्यूजियम डे हम मनाते हैं। अच्छा, मुझे बताओ वैसे भारत में कितनी विरासत स्थल है, हेरिटेज साइट्स हैं? तो 40 है। और 40वां भी बना था धोलावीरा, ये गुजरात का है, जो कि एक हड़प्पा स्थल है। और उससे पहले थर्टी नाइन्थ नंबर का बना था काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर, जिसे रामप्पा मंदिर भी आप कहते हो, और ये तेलंगाना में है। और इन 40 में मैं आपको बता दूं, देखो 32 तो सांस्कृतिक स्थल है, 7 आपके प्राकृतिक स्थल हो गए, और एक विश्व का एकमात्र मिश्रित स्थल जो मैंने आपको बताया कंचनजंगा नेशनल पार्क, कहाँ पर है? सिक्किम में। और देखो प्रश्न अगर इस तरह से घूम के आए ना कि भारत में टोटल अमूर्त धरोहरें कितनी हैं, तो ये हैं 14 इंटेंजिबल साइट्स आप इंग्लिश में बोलोगे, और मूर्त धरोहरें यानी कि टेंजिबल साइट जिन्हें आप छू सकते हो ये 40 है, ऐसे भी ध्यान रखो। और अभी फोर्टीन्थ नंबर की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत ये बनी थी कौन सी? कोलकाता की दुर्गा पूजा। और आपको याद होगा मेघालय का जो लिविंग रूट ब्रिज है इसे यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की संभावित सूची टेंटेटिव लिस्ट में शामिल कर लिया गया है। अच्छा, वैसे चंडीगढ़ की बात करें अगर हम, तो आपको याद है चंडीगढ़ में देश का सबसे ऊंचा एयर प्यूरिफिकेशन टावर लगाया गया था। और चंडीगढ़ के एक व्यक्ति हैं डॉक्टर भूषण कुमार, अभी व्यक्तिगत श्रेणी में कुष्ठ रोग के लिए गांधी पुरस्कार 2021 मिला था उनको। और चंडीगढ़ की ही थी हरनाज संधू, 70वीं मिस यूनिवर्स का खिताब इन्होंने जीता था जो कि इजराइल में हुई थी। तो ये सब याद रखना, बढ़ते आगे। अच्छा बताओ, अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने समुद्री तटों पर अवैध गतिविधियों की शिकायत के लिए बीच विजिल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है? तो आंसर होगा गोवा। तो अभी गोवा के जो मुख्यमंत्री हैं प्रमोद सावंत, अभी उन्होंने राज्य के समुद्री तटों पर शराब पीना, गंदगी फैलाना और अवैध गतिविधियों जैसे उल्लंघनों की शिकायतों के लिए ये बीच विजिल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। तो इसके जरिए उल्लंघन की सूचना सीधे पर्यटन विभाग को दी जाएगी। अच्छा, यहाँ पे विजिल से आपको एक एप्लीकेशन, एक पोर्टल याद आएगा जिसे चुनाव आयोग ने शुरू किया था चुनाव में होने वाली गड़बड़ियों को रोकने के लिए। उसका नाम था सी विजिल एप्लीकेशन। तो इसकी मदद से आप चुनावी आचार संहिता में उल्लंघन की जानकारी दे सकोगे। लेकिन बात तो यहाँ पे गोवा की है ना, तो ये रहा मैप में गोवा। देखो गोवा की कैपिटल पणजी है, किस नदी के किनारे है? मंडोवी नदी के किनारे। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, और अभी हमने पढ़ा था गोवा ने अभी अपना स्थापना दिवस मनाया था तीस मई को, और गोवा मुक्ति दिवस, गोवा लिबरेशन डे मनाते हैं हम नाइनटीन दिसंबर को, और एक गोवा क्रांति दिवस भी होता है जो अट्ठारह जून को मनाया जाता है। और देश का पहला जी आई स्टोर ये खोला गया था गोवा में ही। अभी डूरंड कप को किसने जीता था? एफसी गोवा ने। उसके अलावा हर घर के लिए ओडीएफ और बिजली हासिल करने वाला पहला राज्य बना था आपका गोवा। देश का पहला रेबीज मुक्त राज्य आपका गोवा ही है। अभी यहीं पे मुख्यमंत्री देव दर्शन योजना भी शुरू हुई थी। भारत की पहली हरित ऊर्जा अभिसरण परियोजना यानी कि ग्रीन एनर्जी कन्वर्जेंस प्रोजेक्ट ये गोवा में स्थापित की जाएगी और गोवा में ही भारत का पहला सैंडड्यून पार्क विकसित किया जाएगा। तो याद रखना ये सब पढ़ते हैं आगे। अच्छा बताइए, अभी किस राज्य सरकार ने गर्भवती महिलाओं के लिए विशेष स्वास्थ्य देखभाल अभियान जिसका नाम है आंचल इसको शुरू किया? तो आंसर होगा राजस्थान। तो अभी राजस्थान में गर्भवती महिलाओं के लिए करौली जिले में एक विशेष स्वास्थ्य देखभाल अभियान जिसका नाम है आंचल ये शुरू किया गया है। तो ये अभियान गर्भवती महिलाओं को प्रसव पूर्व और प्रसवोत्तर अवस्था में सभी आवश्यक चिकित्सा सहायता सुनिश्चित करने के लिए शुरू किया गया था ताकि मातृ शिशु मृत्यु दर को कम किया। अच्छा, ऐसे ही आपको बताऊं, अभी हमने पढ़ा था राजस्थान में जो लोकसभा अध्यक्ष है ओम बिरला, अभी इन्होंने सुपोषित मां अभियान का दूसरा चरण ये कोटा राजस्थान में शुरू किया था। और कौशल्या मातृत्व योजना जिसमें दूसरे बेटे के जन्म पे महिला को पांच हजार रुपए दिए जाते हैं, ये चलाई थी छत्तीसगढ़ सरकार ने। और अभी बताओ मुझे मातृशक्ति उद्यमिता योजना किसने शुरू की थी? हरियाणा ने। लेकिन यहाँ तो बात है राजस्थान की, तो ये रहा मैप पे राजस्थान। अच्छा, राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर है, जिसको पिंक सिटी भी कहते हैं, और अभी इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा भी मिला। यहीं पे विश्व का तीसरा और भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम भी बनेगा। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और गवर्नर कलराज मिश्र, इन्होंने एक बुक भी लिखी है अभी, संविधान संस्कृति और राष्ट्र नाम से। आपको याद है अभी इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना ये शुरू की है राजस्थान ने। मतलब इसमें शहर में रहने वाले गरीब परिवारों को हर साल सौ दिन का रोजगार मिलेगा। आपको याद होगा सौभाग्य योजना के बारे में, जिसे कहते हैं सहज बिजली हर घर योजना। तो अभी सौभाग्य योजना के तहत सौर विद्युतीकरण में कौन सा राज्य टॉप पर आता तो आंसर होगा राजस्थान। और अभी मेरकॉम इंडिया के अनुसार 10 गीगावाट सौर क्षमता को पार करने वाला देश का पहला राज्य बना था राजस्थान। गीगावाट सौर क्षमता को पार करने वाला देश का पहला राज्य बना था आपका राजस्थान। उसके अलावा राज्य स्तर पर एल रूट सर्वर स्थापित करने वाला देश का पहला राज्य भी बना है राजस्थान। और राजस्थान के मियाँ का बाड़ा रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर महेश नगर हॉल्ट कर दिया गया। उसके अलावा राजस्थान के बाड़मेर में दुर्गा नाम से एक तेल का कुआं खोजा गया। उसके अलावा जीनोम सीक्वेंसिंग की सुविधा शुरू करने वाला पहला राज्य पूछेंगे तो भी आंसर होगा राजस्थान। अच्छा, राजस्थान में कितनी रामसर साइट हैं? दो हैं, सांभर लेक और केवलादेव नेशनल पार्क। और अभी राजस्थान का चौथा और देश का बावनवा टाइगर रिजर्व बना था रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य, जो आपको मिलेगा बूंदी में।
तो याद रखना ये सारे पॉइंट्स। बढ़ते हैं आगे। अच्छा बताइए, अभी किसने श्रेष्ठ योजना को शुरू किया? तो आंसर होगा डॉक्टर वीरेंद्र सिंह। ये केंद्रीय सामाजिक और अधिकारिता मंत्री हैं, social justice and empowerment minister हैं डॉक्टर वीरेंद्र सिंह, जिन्होंने हाई स्कूल के छात्रों के लिए आवासीय शिक्षा के लिए ये श्रेष्ठ योजना शुरू की है। मतलब इस योजना का उद्देश्य क्या है? सबसे गरीब छात्र को भी गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मिल सके। मतलब अगर कोई छात्र मेधावी है, पढ़ने में अच्छा है, पर वो गरीब है, गरीबी के कारण वो पढ़ नहीं पा रहा, तो ऐसे बच्चों के लिए स्कूल की जो फीस होगी, उनके रहने का जो भी खर्चा होगा, वो विभाग उठाएगा। और ये जो योजना है कक्षा नवीं और ग्यारहवीं में प्रवेश लेने वाले छात्रों के लिए है। मतलब इसमें ऐसे बच्चे आएंगे जिनके परिवार की जो वार्षिक आय है वो ढाई लाख रुपए से कम हो। तो ये है श्रेष्ठ योजना। आपको याद होगा अभी इसी मंत्रालय ने एक ई स्टडी प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया था तपस नाम से। तपस का फुल फॉर्म हो गया training for augmenting productivity and service. और इसी मंत्रालय ने कुछ समय पहले भिखारियों और ट्रांसजेंडर समुदायों के लिए स्माइल योजना शुरू की थी। स्माइल का क्या मतलब हो गया यहाँ पे? Support for marginalised individuals for livelihood and enterprise. और अभी इसी मंत्रालय ने प्रधानमंत्री दक्ष नाम से एक पोर्टल और मोबाइल एप्लीकेशन को भी लॉन्च किया था, जिसका उद्देश्य था स्किल डेवलपमेंट स्कीम्स को लक्षित समूहों के लिए सुलभ बनाना। तो ये भी याद रखना। बढ़ते आगे चलिए बताइए, जून 2022 में अभी किस कंपनी ने भारत का पहला बैंकिंग मेटावर्स लॉन्च करने की घोषणा की है? तो आंसर होगा किया डॉट ए आई। तो ये किया डॉट ए आई कंपनी ने भारत के पहले बैंकिंग मेटावर्स किया वर्स को लॉन्च करने की घोषणा की है। तो कियावर्स के माध्यम से उपभोक्ता अपने घरों में बैठे-बैठे आराम से ही लेन देन कर सकेंगे, बैंकिंग जानकारी पा सकेंगे और कई बैंकिंग उत्पादों का लाभ भी उठा सकेंगे। और इसी तरह से आपको याद होगा यूएस का एक बैंक है जेपी मॉर्गन बैंक, ये पहला बैंक बना था दुनिया का मेटावर्स में दुकान स्थापित करने वाला। आपको बताए फेसबुक का नाम बदल के क्या हो गया, मेटा हो गया। और जब से इसने अपना नाम मेटा रखा है ना, तभी से ये मेटावर्स काफ़ी चर्चा में है। उसके अलावा मेटावर्स में एंट्री लेने वाली पहली आईपीएल टीम है गुजरात टाइटंस। तो याद रखना ये सब। मेटावर्स क्या होता है अगर आपके मन में आ रहा हो, मैं कई बार बता चुका हूँ, ये एक तरह से वर्चुअल वर्ल्ड आप कह दीजिए, आभासी दुनिया। मतलब एक्चुअल रूप में आप वहां पे होंगे नहीं, वर्चुअली आप होंगे। जैसे वीडियो गेम में नहीं होता क्या, वीडियो गेम खेलते हो तो एक आदमी वहां पे चल रहा होता है दुकान के अंदर, रोड पे चल रहा होता है। तो उसी तरह से वर्चुअली रूप में आप वहां पे होंगे। जैसे आप कोई भी दुकान में जाकर के खरीदारी कर रहे हैं तो एक्चुअल में आप वहां पे नहीं हो, वर्चुअली आप वहां पे खरीदारी कर रहे हो। आपको कोई चीज़ पसंद आ गई तो आपने उसका डिजिटली पेमेंट भी कर दिया, अब वो चीज़ है जो डिलीवर हो जाएगी आपके घर में।
जैसे कि अमेजन वगैरह फ्लिपकार्ट पे आप करते हो ना, कोई चीज़ खरीद लेते हो, डिजिटल पेमेंट कर देते हो, फिर आपके घर में वो चीज़ आ जाती है, उसी तरह से है ये। तो ध्यान रखना, ये बढ़ते आगे। अब बताओ, अभी पानी के अंदर उगने वाला दुनिया का सबसे बड़ा पौधा ये किस देश में खोजा गया? तो आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया में। तो अभी वैज्ञानिकों ने पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में पानी के अंदर उगने वाला दुनिया का सबसे बड़ा पौधा इसकी खोज की है। तो शार्क बे में खोजा गया ये पौधा 200 किलोमीटर स्क्वायर तक फैला हुआ है। कहाँ पे खोजा गया? ऑस्ट्रेलिया में। अगर मैं आपसे पूछूं ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ पर स्थित है, तो ये भी आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया में। बताओ भारत का पहला शुद्ध हरित हाइड्रोजन प्लांट ये कहाँ पे शुरू हुआ? असम में। लेकिन यहाँ तो बात ऑस्ट्रेलिया की है, तो ये रहा मैप में ऑस्ट्रेलिया। कैपिटल इसकी कैनबेरा है, करेंसी है ऑस्ट्रेलियन डॉलर। और अब इसके नए प्रधानमंत्री बन गए कौन? एंथनी अल्बनीज। पहले स्कॉट मॉरिसन थे। और यहाँ से एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आप याद रख सकते हो, अगले साल 2023 में जो क्वाड समिट होगी फिफ्थ नंबर की, वो कहाँ पे होगी? ऑस्ट्रेलिया में। और क्वाड देश में कौन कौन आते हैं? भारत, जापान, यूएस और ऑस्ट्रेलिया। और इनके बीच में एक एक्सरसाइज होती है, उसको कहते हैं मालाबार एक्सरसाइज। वैसे अभी जो चौथी क्वाड समिट थी वो टोक्यो में हुई थी, और जो पहली समिट थी वो 2021 में हुई थी यूएस में। अच्छा, ऑस्ट्रेलिया के दो तीन प्लेयर अभी न्यूज़ में थे, जिसमें से एक है डेविड वार्नर। अभी टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे ज़्यादा अर्धशतक लगाने वाले वे विश्व के पहले बल्लेबाज बने थे, ये ऑस्ट्रेलिया से हैं। और अभी ऑस्ट्रेलिया के दो खिलाड़ियों का निधन हो गया। चलिए आप बताइए उनका नाम क्या है और उनकी ऑटोबायोग्राफी अगर आपको याद है तो वो भी बताओ। उसके अलावा आपको बता दूं 2032 में जो समर ओलंपिक होंगे वो ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में होंगे। 2026 में कॉमनवेल्थ गेम्स ये ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया में होंगे और 2022 के कॉमनवेल्थ गेम्स होंगे इंग्लैंड के बर्मिंघम में। आपको पता है आईसीसी वुमेन्स वर्ल्ड कप 2022 जो न्यूजीलैंड में हुए थे उसको ऑस्ट्रेलिया ने जीत लिया इंग्लैंड को हरा करके। और आपको याद हो तो पिछले साल 2021 में दिसंबर की बात है ये, T twenty men's world cup हुए थे ओमान और यूनाइटेड अरब अमीरात में, उसको ऑस्ट्रेलिया ने जीता था न्यूजीलैंड को हरा करके। तो याद रखना ये सब बढ़ते आगे। चलिए बताइए, हाल ही में किस राज्य सरकार ने डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र प्राप्त करने के लिए इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के साथ समझौता किया? तो आंसर होगा तमिलनाडु। तो अभी तमिलनाडु सरकार ने डाक विभाग की घर घर सेवाओं के माध्यम से पेंशन भोगियों से जीवन प्रमाण पत्र प्राप्त करने के लिए अभी ये इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के साथ समझौता किया। तो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक इसे सत्तर रुपये प्रति डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र की कीमत पर घर घर सेवाओं तक पहुंचाएगा। और आपको बता दूं लगभग सात पॉइंट पंद्रह लाख राज्य सरकार के पेंशन भोगी हर साल जुलाई, अगस्त, सितंबर महीने के दौरान अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा कराते हैं। अच्छा, इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक से एक प्रश्न याद आएगा आपको। अभी डाक विभाग और इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक की आरोहण 4.0 नाम की बैठक हुई थी, कहाँ पे? शिमला में। और इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक ने अभी फिनक्लूवेजन नाम से एक पहल भी शुरू की थी। इसके एमडीसीओ जे वेंकट रामू और इसका टैगलाइन है आपका बैंक आपके द्वार। बाकी तमिलनाडु की बात है तो ये रहा मैप में तमिलनाडु, कैपिटल इसकी चेन्नई है और चमड़ा अनुसंधान केंद्र आपको चेन्नई में ही मिलेगा। आपको याद है फिडे शतरंज ओलंपियाड 2022 का आयोजन कहाँ पे होगा? चेन्नई में होगा और ये पहली बार हो रहा है भारत में, इसलिए ये प्रश्न इंपॉर्टेंट हो जाता है। और अभी तमिलनाडु के चेन्नई में सड़क पर रहने वाले जानवरों के लिए भारत की पहली एम्बुलेंस भी शुरू की गई थी। वैसे यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम क्या है? एम के स्टालिन है। द्रविड़ मुनेत्र कड़गम पार्टी से हैं। इनके भी आत्मकथा आई थी, उसका नाम है उंगलिल ओरुवन और गवर्नर है आर एन रवि। अच्छा, अभी तमिलनाडु का अड़तीसवां जिला कौन सा बना था? मयिलादुथुराई। मीनाक्षी मंदिर आपको तमिलनाडु में मिलेगा। तमिलनाडु में वैगई नदी के किनारे मदुरै में स्थित है ये मंदिर और किस शैली में बना है तो द्रविड़ शैली में बना है। और भारत का पहला संगीत संग्रहालय ये आपको तमिलनाडु में मिलेगा। अभी आपको याद होगा तमिलनाडु ने मिड डे मील के साथ सरकारी स्कूलों में नाश्ता देने वाला ये देश का पहला राज्य बन गया है, कक्षा एक से लेकर पांचवी तक। और वैसे आप लोग मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में टाइप करके कि सरकार ने, भारत सरकार ने मिड डे मील योजना का नाम बदल के क्या कर दिया है, बता चुका हूं मैं आपको। और 18 दिसंबर को तमिलनाडु अल्पसंख्यक अधिकार दिवस माइनॉरिटीज राइट्स डे के रूप में मनाएगा राज्य में। और तमिलनाडु ने ही 14 अप्रैल जो आप डॉक्टर अंबेडकर जयंती मनाते हैं उसे समानता दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है। और पहली बार एक समुद्री शैवाल पार्क यानी कि सी वुड पार्क बनेगा तमिलनाडु में। अभी जो इकहत्तरवीं सीनियर नेशनल बास्केटबॉल चैंपियनशिप जो चेन्नई में हुई थी उसका पुरुष वर्ग का खिताब तमिलनाडु ने जीता पंजाब को हरा के, और महिला वर्ग में रेलवे ने जीता था तेलंगाना को हरा के। और नेशनल डुगोंग कंजर्वेशन सेंटर कहाँ पे स्थापित किया गया? तमिलनाडु में। याद रखना भारत का पहला नेशनल फूड सिक्योरिटी म्यूजियम खाद्य सुरक्षा संग्रहालय कहाँ पे स्थापित किया गया? तंजावुर में। तंजावुर में ही बृहदेश्वर मंदिर आपको मिलेगा। अच्छा, अभी मद्रास हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस कौन बने थे? मुनीश्वर नाथ भंडारी। और यहाँ पे एक टाइगर रिजर्व आपको मिलेगा, सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व, जिसे अभी टी एक्स टू अवार्ड भी मिला था। उसके अलावा अभी सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी को जीत लिया है तमिलनाडु ने कर्नाटक को हरा करके। अच्छा, अभी तमिलनाडु में सोलवा पक्षी अभ्यारण्य बर्ड सेंचुरी कौन सा बना था? काजूवेली वेटलैंड। और अभी यहाँ पे सत्रहवां नंबर का, सेवनटीन नंबर का बर्ड सेंचुरी भी बन गया है। चलिए आप कमेंट बॉक्स में टाइप करने की कोशिश कीजिए उसका नाम क्या है। अच्छा, उसके अलावा ये भी बताइए तमिलनाडु के समुद्री तट को क्या कहते हैं? जिस तरह से केरल के समुद्री तट को हम मालाबार तट कहते हैं, उस तरह से तमिलनाडु के समुद्री तट को क्या कहते हैं? और यहाँ पे क्लासिकल डांस भी है, कौन सा है, क्या नाम है उसका, बताओ, हम बढ़ेंगे आगे।
चलिए बताइए, अभी हाल ही में किस आईआईटी के छात्र ने दुनिया की सबसे बड़ी कोडिंग प्रतियोगिता टीसीएस कोड बीटा का दसवां सीजन जीत लिया? तो आईआईटी दिल्ली आंसर होगा। तो आईआईटी दिल्ली के छात्र हैं, इनका नाम है कलश गुप्ता, जिन्होंने वैश्विक कोडिंग प्रतियोगिता है टीसीएस कोड बीटा इसका दसवां सीजन जीत लिया है, जिसमें 87 देशों के एक लाख प्रतिभागियों ने हिस्सा लिया था। और आपको बता दूं, इन्हें पुरस्कार राशि के रूप में दस हजार डॉलर यानी कि करीब सेवन पॉइंट सेवन सिक्स लाख रुपए मिलेंगे। और गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड के अनुसार ये दुनिया की सबसे बड़ी कोडिंग प्रतियोगिता है। बाकी देखो, एक तो आईआईटी मद्रास से आपको याद आएगा कि भारत का पहला स्वदेशी पॉलीसेंट्रिक प्रोस्थेटिक घुटने का अनावरण किया गया था यहाँ पे। और आईआईटी मद्रास ने पहला स्वदेशी मोटर चलित व्हील चेयर नियो बोल्ट को डेवलप किया था। और अभी दुनिया का सबसे छोटा वियरेबल एयर प्यूरिफायर को लॉन्च किया था आईआईटी दिल्ली ने, जिसका नाम है नासो 95। और अभी एक सुपर कंप्यूटर है परम गंगा, उसको स्थापित किया गया था आईआईटी रुड़की में। आईआईटी रुड़की ने अभी किसान मोबाइल एप्लीकेशन को भी लॉन्च किया था। और आईआईटी रोपड़ की बात करें तो दुनिया का पहला plant based smart air purifier बनाया था आईआईटी रोपड़ ने, जिसका नाम है यू ब्रीथ लाइफ। अच्छा, मेरा एक प्रश्न आप लोगों से रहेगा कि भारत के बाहर अपना पहला आईआईटी ये कहाँ पे बनेगा, बताओ। अब हम बात कर लेते हैं कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था सशस्त्र सीमा बल के महानिदेशक डायरेक्टर जनरल कौन बन गए, तो आंसर होगा एस एल थाउसेन। तो आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और गाइज, अगर सेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिएगा। आपको बता दूं, इन सभी क्वेश्चंस का क्विज बना करके अपलोड कर दिया गया आपकी crack exam एप्लीकेशन पे, वहीं पे इनकी पीडीएफ पे आपको मिल जाएगी। Crack exam एप्लीकेशन का लिंक मिलेगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।